हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Mcom Accountancy पे। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम solve करने वाले हैं product pricing and cost of capital का सम, जो लास्ट टाइम मार्च अप्रैल 2019 में यूनिवर्सिटी में पूछा जा चुका है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है product pricing का sum. Work out the selling price of the product from the following information. हमने पिछले वीडियो में ही बताया था कि सेलिंग प्राइस जब भी आपको ढूंढनी होती है तब वो आपका बन जाता है product pricing का सम। तो इसमें इन्वेस्टमेंट दे दिया, इन्वेस्टमेंट इन फिक्स असेट हमें दे दिया है ten lakh rupees, investment working capital five lakh rupees, budgeted volume two lakh unit, fix cost eighty lakh eighteen lakh rupees हमें दे दी गई है, desired return thirty percent per annum. यहाँ पे हमें इन्वेस्टमेंट पे कितने thirty percent return per annum मिल रहा है। यहाँ पे हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या ऐसा कुछ नहीं बोला है, तो हम डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पे thirty percent per annum return ले लेंगे। वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट बोला गया है ट्वेंटी रुपीज़। यहाँ पे वेरिएबल की जगह पे आपको पिछली बार मार्जिनल कॉस्ट भी बोला जा चुका था, तो वेरिएबल और मार्जिनल एक ही होता, एक ही होता है। तो जब भी आपको मार्जिनल बोला जाए तब भी आपको वेरिएबल ही कंज्यूम करना है। तो आगे बढ़ते हैं सम में, हमें इसमें क्या ढूंढना है, सेलिंग प्राइस, और ये सम है 2019 का। तो सेल्स इज इक्वल टू होता हमारा total cost plus profit. Profit मतलब हमें जितना रिटर्न मिल रहा है इन्वेस्टमेंट पे वो हो जाएगा हमारा प्रॉफिट। तो टोटल कॉस्ट का सबसे पहले हम फाइंड करेंगे, तो total cost is equal to fix, total cost is equal to fix cost plus variable cost. Fix cost हमारी एटीन लाख रुपीस दे दी गई है, वेरिएबल कॉस्ट हमारी फोर्टीन लाख रुपीस आती है, ये two lakh unit per unit हमारा बजटेड वॉल्यूम है या फिर प्रोडक्शन है, उसको मल्टीप्लाई करेंगे पर यूनिट हमें कितनी वेरिएबल कॉस्ट दी है ट्वेंटी रुपीज़, तो हमारा आ जाएगा फोर्टी, फोर्टी लाख रुपीज़। दोनों को प्लस करेंगे तो टोटल कॉस्ट है वो हमारी आ जाएगी fifty eight lakh rupees. Fifty eight lakh rupees हमारी हो गई टोटल कॉस्ट। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं twenty eight lakh fifty eight lakh rupees हमारी टोटल कॉस्ट आ चुकी है। तो आगे हम बढ़ते हैं इन्वेस्टमेंट की तरफ। तो पहले हम टोटल इन्वेस्टमेंट कर लेंगे। फिक्स असेट में इन्वेस्टमेंट दिया है हमें ten lakh rupees and working capital में हमें इन्वेस्टमेंट दिया है फाइव लाख। तो हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट है वो हो जाएगा फिफ्टीन लाख रुपीस हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट हो चुका है। जो हमें सम में दिया है वो इन्वेस्टमेंट को हमने प्लस किया है और कुछ नहीं किया है। अब हमें फिफ्टीन लाख पर कितने परसेंट रिटर्न मिल रहा है? फिफ्टीन लाख पर हमें थर्टी परसेंट रिटर्न मिल रहा है इन्वेस्टमेंट में। तो हम आगे करते हैं रिटर्न या फिर प्रॉफिट भी कह सकते हैं। Desired return fifteen lakh rupees multiply thirty percent return है हमारा, तो हमारा डिजायर रिटर्न है वो आ जाएगा फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। मतलब हमारा प्रॉफिट या फिर डिजायर रिटर्न बोलिए जो आ गया है four lakh fifty thousand rupees. तो अब हमें सेल्स इज इक्वल टू जो भी अमाउंट चाहिए थी वो दोनों मिल गई है, total plus total cost plus profit. Total cost है हमारी फिफ्टीन एट लाख रुपीस हमारी टोटल कॉस्ट है और प्रॉफिट है हमारा फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो हमारा सेल्स आ गया sixty two lakh fifty thousand total sales है। लेकिन हमें क्या चाहिए? सेलिंग प्राइस पर यूनिट। तो सेल्स को, टोटल सेल्स को हम यूनिट से डिनोमीटर में हम यूनिट्स ले लेंगे तो हमारी सेलिंग प्राइस आ जाएगी इस तरह। सेल्स हमारा, टोटल सेल्स हमारा है sixty two lakh fifty thousand rupees and हमारा जो बजटेड वॉल्यूम या फिर प्रोडक्शन बोले वो हमारा दे दिया गया है टू लाख यूनिट। इसको डिनोमीटर में लेने से हमें प्राइस, सेलिंग प्राइस मिल रही है thirty one point thirty one point twenty five per unit. Thirty one point twenty five per unit ये हमारी हो गई सेलिंग प्राइस जो हमें सम में मांगी गई है। तो यहाँ पे हमारा product pricing का सम ख़त्म होता है। आगे बढ़ते हैं cost of capital के सम की तरफ। ये हमारा cost of capital का सम है जो 2019 में पूछा गया है। A company, a company face slack business and demand for its product is a declining conservatively conservative. Its carrying and its dividend also are declining at the rate of 28% per annum. If dividend paid during the last year was a 10 rupees and the required rate of return is a 50%, तो what will be current market price of the equity share? मतलब आपको इनडायरेक्ट यहाँ पर पता चल गया होगा कि हमें नॉर्मली सब में इक्विटी प्राइस पे कितना रिटर्न मिलता है वो ढूँढने को बोला जाता है, लेकिन यहाँ पे हमें इक्विटी पे कितना रिटर्न मिल रहा है वो हमें दे दिया गया है फिफ्टीन परसेंट, मतलब के ई हमारा दे दिया गया है फिफ्टीन परसेंट और ग्रोथ रेट हमें दिया है लेकिन माइनस में। क्या बोला है, डिक्लाइन हो रही है डिविडेंड की प्राइस डिक्लाइन एटी पर एट परसेंट पर एनम, मतलब हमारा माइनस आया जाएगा वन एट परसेंट हमारा माइनस ग्रोथ रेट दिया है। और लास्ट ईयर का डिविडेंड हमें दे दिया गया है टेन रुपीज़, तो हमें करंट ईयर का डिविडेंड फाइंड करना होगा क्योंकि के ई की फॉर्मूला के हिसाब से K is equal to D one is equal upon D one D one is upon P plus G, जिसमें के ई हमें फिफ्टीन परसेंट दे दिया गया है। डी ज़ीरो मतलब पिछले साल का, डी वन मतलब इस करंट ईयर का डी वन हमें यहाँ पे चाहिए होगा, लेकिन डी ज़ीरो हमें दे दिया है टेन रुपीज़। प्राइस हमें ढूंढनी है और ग्रोथ रेट हमारा है माइनस एट परसेंट। तो सम सोल्व की तरफ सम सोल्व करने की तरफ बढ़ते हैं। के ई हमारा फिफ्टीन परसेंट है, प्राइस हमें फाइंड करनी है और पिछले साल का डिविडेंड हमें दे दिया गया है टेन रुपीज़। तो सबसे पहले हम डी वन फाइंड करेंगे क्योंकि हमारे के ई की फॉर्मूला क्या है, D one upon P plus G. तो पी हमें फाइंड करना है, ग्रोथ रेट हमारे पास है, के ई भी हमारे पास अवेलेबल अवेलेबल है, तो हमें सबसे पहले फाइंड क्या करना पड़ेगा, डी वन, क्योंकि डी वन हमारे पास नहीं है, बाकी सब इंफॉर्मेशन हमारे पास है। तो डी वन को ढूँढने के लिए फॉर्मूला है D one D one is equal to D zero bracket में वन प्लस जी, जी मतलब हमारा हो गया ग्रोथ रेट। तो टेन रुपीज़ हमारा डिविडेंड है पिछले साल का, वन वन फॉर्मूला के हिसाब से रख देंगे, प्लस का साइन है यहाँ पे और हमारा ग्रोथ रेट माइनस में है। यहाँ पे आपको ख़ास ध्यान रखना है, हमारा ग्रोथ रेट माइनस में है। ग्रोथ रेट एट परसेंट है, उसको हमने अमाउंट में ट्रांसलेट कर लिया, मतलब eight is eight upon hundred, तो हमारा आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट। इस हिसाब से हमने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट यहाँ पे ले लिया है। नीचे हमारा दे दिया गया है, नीचे हमने प्लस माइनस माइनस होता है, मतलब प्लस की साइन है, इसके बाजू में माइनस की साइन है, तो इज इक्वल टू माइनस हो जाता है। तो ये हमारा साइन बीच में है वो माइनस हो जाएगा, तो one minus zero point zero eight करेंगे तो हमारा आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी टू। उसको टेन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो करंट ईयर का जो डिविडेंड है वो हमारा आ गया नाइन पॉइंट टू।
तो अब हमें डी वन की इंफॉर्मेशन भी मिल चुकी है, तो हम अब, अब हम फॉर्मूला में उसे रख सकते हैं। तो हमारा फॉर्मूला क्या था, K is equal to D one, D one upon price plus growth. K E हमारा फिफ्टीन परसेंट हमें दे दिया गया है, डी वन अभी हमने फाइंड किया nine point two upon P और प्लस यहाँ पे प्लस है और हमारा ग्रोथ रेट यहाँ पे माइनस में है तो ब्रैकेट में रखेंगे एट परसेंट। यहाँ पे हम वो आ, आगे जो हमने डी वन में कन्वर्ट किया वो भी कर सकते हैं एट अपॉन टेन करके ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, लेकिन यहाँ पे हमारा के ई ऑलरेडी परसेंटेज में ही है तो हम यहाँ पे उसको परसेंटेज में रखेंगे तो हमारा प्लस माइनस करने में हमें आसानी रहेगी। तो एट परसेंट को हम आगे ले जाएंगे तो यहाँ पे प्लस था और आगे ले जाएंगे तो वो हो जाएगा हमारा, यहाँ पे वो माइनस था तो हम आगे ले जाएंगे तो वो हम हो जाएगा हमारा प्लस, मतलब fifteen percent plus eight percent is equal to की साइड अमाउंट वैसे की वैसी रहेगी nine point two upon price. Fifteen percent plus eight करेंगे तो हमारा आ जाएगा twenty three percent is equal to ninety two upon P, as it it is is रखेंगे हम। पी को हम is equal to is equal to की उस साइड ले जाएंगे पी को, प्राइस को, तो हमारा ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री परसेंट है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो ninety two upon twenty, twenty three percent करेंगे तो हमारी प्राइस आ जाएगी फोर्टीन रुपीज़ पर शेयर, जो हमें ढूंढने को बोली गई है। यहाँ पे देख, देख सकते हैं पूरा सम कैलकुलेट हो चुका है हमारा। प्राइस आ जाएगी हमारी फोर्टीन, फोर्टीन रुपीज़ पर, पर, पर इक्विटी शेयर। मोस्टली एक से दो बार cost of capital के ऐसे ही टाइप के जो ग्रोथ रेट माइनस में जा रहा हो ऐसे टाइप के शॉर्ट सम ज़्यादा पूछे जा, जा चुके हैं या फिर जा सकते हैं। और ये टू थाउजेंड नाइनटीन में भी, नाइनटीन में भी इसी टाइप का पूछा गया है। तो ग्रोथ रेट वाला माइनस में हो वैसा सम आपको कर लेना चाहिए, तो आपको short question में मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं आएगी। Thank you for watching video. अगर आपको हेल्पफुल हुआ तो आगे भी लोगों को शेयर कीजिए एंड देखते रहिए हमारा चैनल।